Hello students, good morning to you all. अभी हम लोग एक छोटा सा प्रश्न देखेंगे जो क्लास नाइन और टेन दोनों के लिए उपयोगी है और बच्चे इसमें अक्सर भ्रमित होते हैं। वो है rational number and irrational numbers. इसकी पहचान करने में बच्चों से गलती होती है। तो अभी हम लोग ये दोनों नंबर को देखेंगे और इस तरह से समझेंगे कि आगे कोई परेशानी, कोई गलती इसकी पहचान में ना हो। तो एक एक करके हम लोग देखते हैं कि रेशनल नंबर किसको कहते हैं। आइए देखें हम लोग। रेशनल नंबर जो आप पहले से पढ़ते आए हैं कि रेशनल नंबर हम लोग P by Q form वाले नंबर को कहते हैं। A number whose form is P by Q, जिसमें P और Q integers होंगे, कोई भी इंटीजर्स, लेकिन Q के जगह पर जीरो नहीं होगा, P के जगह पर हो सकता है। यानी P के जगह पर कोई भी इंटीजर होगा, माइनस वाले हों, प्लस वाले हों या जीरो हो, और Q के जगह पर माइनस वाले इंटीजर हो सकते हैं, प्लस वाले हो सकते हैं, लेकिन जीरो नहीं होंगे। तो ऐसे जितने भी नंबर्स होंगे उसको हम लोग रेशनल नंबर्स कहेंगे। यहाँ पर देखिए कुछ एग्जाम्पल लिया गया है, जैसे minus one by two, minus one by two. इसी तरह दूसरा उदाहरण है थ्री बाई फोर, तीसरा उदाहरण है फाइव, जीरो, माइनस सेवन। जो नंबर जैसे फाइव है, जीरो है, माइनस सेवन है, तो इन सबों के नीचे डिनोमिनेटर वन छिपा है, यानी हम नीचे वन लिख भी देते हैं तो नंबर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता और नंबर पी बाई क्यू के फॉर्म में आ जाता है। इसलिए नाइन्थ क्लास के किताब में पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि is zero a rational number, if yes then explain how, कि क्या जीरो एक रेशनल नंबर है, यदि है तो एक्सप्लेन करें। तो उसका आंसर होगा यस, जीरो एक रेशनल नंबर है, क्योंकि जीरो को हम zero by one, zero by two, zero by three जीरो के नीचे कुछ भी लिख देंगे वो जीरो ही रहेगा, लेकिन नंबर का फॉर्म पी बाई क्यू हो जाएगा। उसी तरह माइनस सेवन भी एक रेशनल नंबर है, फाइव भी एक रेशनल नंबर है। इसके अलावे जितने बट्टे वाले नंबर हैं वो तो हैं ही। ये एक तरीका हुआ जो हम लोग छोटे क्लासों से देखते आए हैं। आइए देखें कि यदि रेशनल नंबर डेसिमल फॉर्म में दिया रहे तब कैसे पहचान करेंगे कि ये डेसिमल नंबर रेशनल है कि नहीं। तो इसके दो तरीके हैं, दोनों ही तरीके आपको याद रखने हैं। पहला तरीका है कि वो सारे डेसिमल नंबर जिसमें डेसिमल के बाद कुछ डिजिट आए हों और उसके बाद अंक आना बंद हो गया है, जैसे one by one point five, one point seven five, two point two five, इस तरह से डेसिमल के बाद एक अंक, दो अंक, तीन अंक, चार अंक, पाँच अंक, जितने भी अंक हैं वो आ गए, डिवाइड समाप्त हो गया। इस तरह के डेसिमल वाले नंबर रेशनल नंबर होते हैं, इन्हें टर्मिनेटिंग डेसिमल कहते हैं। तो कुछ ऐसे रेशनल नंबर हैं जिनको डेसिमल में बदलने से वो डिवाइड समाप्त हो जाता है और जितने अंक डेसिमल के बाद आने होते हैं आ जाता है। तो इस तरह के डेसिमल नंबर को टर्मिनेटिंग डेसिमल कहेंगे। और ये याद रखना है कि all terminating decimals are rational numbers. जैसे वन बाई टू है, वन बाई फोर है, थ्री बाई फोर है, वन बाई फाइव है, ये सब नंबर जिनमें आप डेसिमल में मान निकालेंगे तो ये टर्मिनेटिंग होगा। इसकी भी पहचान है कि टर्मिनेटिंग डेसिमल वो रेशनल नंबर देता है जिसके डिनोमिनेटर का फैक्टर या तो केवल टू आवे या फाइव आवे या दोनों आवे। इसके अलावे यदि कोई और फैक्टर है तो वो टर्मिनेटिंग डेसिमल नहीं होगा, वो दूसरे तरह का होगा, जो रेशनल नंबर ही होगा उसके decimal non terminating repeating decimal होंगे। यानी उसमें क्या होगा, डिवाइड समाप्त नहीं होगा, it will go on continue, अंक आते रहेंगे, कभी ये टर्मिनेट नहीं होगा। तो इसको कहेंगे नॉन टर्मिनेटिंग। लेकिन कुछ समय के बाद कुछ ऐसे अंक होंगे जो वही बार बार आएंगे, तो उसको कहेंगे रिपीटिंग। यानी कुछ ऐसे रेशनल नंबर हैं जिनके डेसिमल समाप्त, अंक समाप्त नहीं होते आना, डिवाइड समाप्त नहीं होता, लेकिन अंक रिपीट होता है। जैसे उदाहरण के तौर पर आप वन बाई थ्री ले लें, वन बाई सेवन ले लें, वन बाई ट्वेल्व ले लें, तो जितने ये नंबर्स हैं इनके डेसिमल नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होंगे। तो ये दूसरे तरह का डेसिमल नंबर है जो रेशनल नंबर कहलाता है। अब यदि आप तीनों को संकलित कर लें, दिमाग में बिठा लें, तो बिल्कुल कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं होगा कि हम रेशनल नंबर की पहचान ना कर सकें। जैसे ये तीनों कौन-कौन हुए, पहला तो जो कॉमन है आप पहले से पढ़ते आए हैं पी वाई क्यू फॉर, दूसरा हो गया ऑल टर्मिनेटिंग डेसिमल, तीसरा हो गया all terminating and repeating decimal. ये याद रखना है। उसके अलावे रूट वाले नंबर हैं तो उसमें देखना है कि सिंप्लीफाई करने से उसके रूट यदि हट जाते हैं तो वो भी रेशनल नंबर हैं। जैसे root four, root one, root nine, root sixteen, root two twenty five, ये सब रूट में हैं। या cube root eight, cube root twenty seven, cube root minus twenty seven, ये सब रूट में हैं, परंतु इनको सिंप्लीफाई करने से हमें रेशनल नंबर मिल जाता है। इसीलिए ये रूट वाले नंबर भी रेशनल नंबर होंगे इस कंडीशन के साथ कि उसे सरल करने से रेशनल नंबर आ जाए। तो इस तरह से यदि आप दिमाग में बिठा लें कि ये सारे नंबर रेशनल नंबर हैं तो कभी भी कहीं भी पहचान करना मुश्किल नहीं होगा। आइए देखें अब इरेशनल नंबर किसको कहते हैं। इरेशनल नंबर को भी हम लोग उसी तरह दो तीन तरीकों से समझेंगे। पहला तरीका होगा कि जितने रूट वाले नंबर हैं, एक बात पहले आप जान लें कि रूट वाले सिंबल को रेडिकल साइन कहते हैं। रेडिकल साइन, रेडिकल साइन का मतलब किसी भी तरह का रूट होता है, ये नहीं कि केवल स्क्वायर रूट क्यूब रूट। आप ठीक है एट क्लास में स्क्वायर रूट क्यूब रूट सुने हैं, उसके आगे की रूट आपने सुना नहीं, तो आप जानिए कि और भी रूट होते हैं, जैसे फोर्थ रूट, जब हम रूट सिंबल के ऊपर फोर लिख दें, फिफ्थ रूट जब हम फाइव लिख दें रूट के ऊपर, sixth root, seventh root, tenth root, nth root, इस तरह से बहुत सारे रूट वाले सिंबल होते हैं। सभी सिंबल का एक नाम है रेडिकल साइन। अब आप गौर करें कि कोई नंबर जिसमें रेडिकल साइन लगा हो, यानी कोई भी नंबर हो जिसमें किसी न किसी तरह का रूट लगा हो, तो ये रूट वाले नंबर इरेशनल होंगे। लेकिन कंडीशन है कि सरल करने से वो रेशनल नहीं आवे। जैसे रूट टू इरेशनल है, लेकिन रूट फोर रूट वाले ही है, मगर ये रेशनल है, क्योंकि रूट फोर को सरल करने से टू आता है और टू टू बाय वन है, यानी रेशनल है। तो रूट वाले नंबर कौन इसके उदाहरण होंगे? तो जैसे रूट टू है, रूट थ्री है, क्यूब रूट टू है, फोर्थ रूट थ्री है, फिफ्थ रूट सेवन है, ये सारे नंबर इरेशनल होंगे। एक तरीका ये है याद रखने का। दूसरा कि यदि डेसिमल में नंबर हों तो या हम यदि जो अभी उदाहरण लिए रूट वाले नंबर, इनका यदि हम डेसिमल में मान निकालें तो याद रखना है कि इरेशनल नंबर का डेसिमल नॉन टर्मिनेटिंग होता है और नॉन रिपीटिंग होता है, यानी दोनों में नॉन लगा हुआ है। ना तो इसके प्रोसेस ख़त्म होंगे, जैसे आप स्क्वायर रूट निकाल रहे हैं टू का, तो ये प्रोसेस चलता रहेगा, ये कभी ख़त्म नहीं होगा, अंक आते रहेंगे, तो ये नॉन टर्मिनेटिंग हो गया। और जो अंक आएंगे वो कभी रिपीट नहीं होंगे, यानी ये नॉन टर्मिनेटिंग हो गया। तो जितने भी इरेशनल नंबर्स होते हैं उनके decimal non terminating non repeating होता है। आप आप बिल्कुल भ्रमित नहीं होइए, रेशनल में जो डेसिमल है वो अलग है, इरेशनल में जो है वो अलग है। एक बार फिर से आप देख लें, रेशनल में टर्मिनेटिंग है एक तरह का, दूसरा तरह का है नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग, वहाँ रिपीटिंग है, लेकिन इरेशनल में नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग है। कुछ उदाहरण हमने यहाँ लिया हुआ है, जैसे आप यहाँ पर देखें, जैसे ये one point seven five seven double five seven triple five dot dot dot, इसका क्या मतलब है? डॉट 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 का मतलब है कि ये सिलसिला चलता रहेगा, अंक आना बंद नहीं होगा और रिपीट नहीं है, क्योंकि सेवन फाइव है, रिपीट होता तो फिर सेवन फाइव ही आता, लेकिन आ गया सेवन डबल फाइव, फिर देखिए आ गया सेवन ट्रिपल फाइव, और ये ट्रेंड चलेगा तो आगे होगा सेवन चार बार फाइव, फिर होगा सेवन पाँच बार फाइव, और इस तरह से चलता रहेगा। फिर दूसरा उदाहरण है zero point three nine one two double one two triple one two dot dot dot. तो ये दोनों उदाहरण हैं नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग का, तो ये इरेशनल नंबर है। नेक्स्ट पॉइंट है इरेशनल का कि एक सिंबल मैथ में होता है जिसको पाई कहते हैं। ये पाई क्या है?
ये एक्चुअली किसी भी सर्कल में जो सरकमफेरेंस होता है और डायमीटर होता है उसका रेशियो है। आप किसी सर्कल को ड्रॉ करें और बिल्कुल सही से उसका सरकमफेरेंस माप लें, उसके डायमीटर से डिवाइड करें, तो इसका मान किसी भी सर्किल के लिए, चाहे आप छोटे के लिए निकालें चाहे आप बड़े के लिए निकालें, इसका मान सेम आता है, कांस्टेंट आता है, हर बार सेम आता है। तो इसी कांस्टेंट को विद्वानों ने एक सिंबल दे दिया जिसको पाई नाम दिया। तो पाई एक्चुअली क्या है? सरकमफेरेंस और डायमीटर का रेशियो है किसी सर्कल में। In a circle the ratio of circumference to diameter is called pi. Its value is non terminating, non repeating. यदि आप इसका वैल्यू सही सही निकालेंगे तो ये नॉन टर्मिनेटिंग है और नॉन रिपीटिंग है। इसका मतलब पाई इरेशनल नंबर है। लेकिन दो वैल्यू हम लोग पाई की जगह पर यूज करते हैं, एक ट्वेंटी टू बाई सेवन और एक थ्री पॉइंट वन फोर। ये दोनों वैल्यू हम लोग मैथ बनाने में, सर्कल के सवाल बनाने में यूज करते हैं। तो ये ध्यान देना है कि ये दोनों वैल्यू उसके सही मान नहीं है, हाँ उसके बहुत करीब के मान हैं, लगभग सही हैं, परंतु पूर्ण रूपेण सही नहीं है। इसीलिए ट्वेंटी टू बाई सेवन ये तो पी बाई क्यू है, तो ये रेशनल नंबर है। थ्री पॉइंट वन फोर यदि आप दो ही अंक लेते हैं तो ये टर्मिनेटिंग डेसिमल है, इसको आप चाहें तो पी बाई क्यू में लिख सकते हैं, ये हो जाएगा तीन सौ चौदह बटा हंड्रेड। तो ये दोनों वैल्यू पाई के रेशनल नंबर हैं, बट रिमेंबर पाई अपने, पाई इटसेल्फ, पाई खुद इरेशनल है। जवाब है क्यों है इरेशनल? क्योंकि ये इसका जो वैल्यू, सही वैल्यू है, ट्रू वैल्यू है, वो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग है, इसलिए ये इरेशनल है। लेकिन इसके जो दो काम चलाऊ वैल्यू है वो दोनों रेशनल है। नेक्स्ट एक पॉइंट हम लोग और देखेंगे कि आप जीरो छोड़कर, जीरो छोड़कर बाकी कोई रेशनल नंबर ले लें, कोई जीरो छोड़कर और कोई इरेशनल नंबर ले लें। अब आप एक नॉन जीरो रेशनल नंबर लीजिए, हमने कहा जीरो छोड़कर, और एक इरेशनल लीजिए, उसको या तो आप जोड़ दीजिए या घटा दीजिए या इंटू कर दीजिए या डिवाइड कर दीजिए, जो नंबर बनेगा वो सारे इरेशनल होंगे। तो याद रखना है कि the sum, the difference, the product and the quotient of a non zero rational number and an irrational number always result irrational number. इसके उदाहरण है two plus root two, three minus root five, two into root seven, one by root two. अब गौर करें, ये सारे उदाहरण में एक रेशनल नंबर है, नॉन जीरो रेशनल है और एक इरेशनल है। ये दोनों मिलकर चाहे प्लस से मिले हों, माइनस से मिले हों, किसी भी मैथमेटिकल साइन से मिले हों, तो ये अनलाइक टर्म है, ये जुटते नहीं हैं, ये इसी रूप में रह जाएंगे, लेकिन ये नंबर इरेशनल होगा। तो इस तरह से यदि आप तीन चार पॉइंट को याद कर लें तो कभी भी आपको कहीं भी गलती नहीं होगी ये पहचानने में कि ये रेशनल है या इरेशनल है। अब इसके बाद मैं एक पेज आपको दे रहा हूँ जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं आपकी पहचान के लिए कि आप पहचान पाएंगे कि नहीं कि कौन सा रेशनल है और कौन सा इरेशनल नंबर है। उसमें ऐसा हो सकता है कि कुछ उदाहरण ऐसे होंगे जिसको आप डायरेक्ट देखेंगे और बोल सकेंगे कि ये रेशनल है या इरेशनल है। बट कुछ उदाहरण ऐसे भी होंगे जिसको आप एट ए ग्लांस देखकर you can't state whether it is rational और irrational. If you do like without thinking you may be wrong, आप गलती कर बैठेंगे। तो कुछ ऐसे नंबर्स यहाँ उदाहरण दिए गए हैं जिसको आपको सरल करना होगा और सरल करके देखना होगा कि ये क्या रिजल्ट आता है, और तब आप प्रेडिक्ट करेंगे कि ये रेशनल है कि इरेशनल। उम्मीद करते हैं हम कि आप सभी बच्चे रेशनल और इरेशनल से बखूबी बहुत अच्छे से परिचित हो गए और दिए गए सारे प्रश्न को आप बनाएं और अपने टीचर से संपर्क करके उसके आंसर को जांच कराएं। मैं उम्मीद करता हूं, बल्कि विश्वास करता हूं कि hundred percent you can do this work. और एक छोटी सी बात जाते जाते मैं बता जाऊं कि ये दोनों नंबर बिल्कुल अलग-अलग हैं। रैशनल की दुनिया अलग है, इरेशनल की दुनिया अलग है, दोनों के परिवार बिल्कुल अलग हैं, कोई तालमेल नहीं है। इवन जो रेशनल है वो इरेशनल नहीं है और जो इरेशनल है वो रेशनल नहीं हो सकता, दोनों में कोई तालमेल नहीं, लेकिन दोनों एक ही छत के नीचे रहते हैं।
दोनों को एक साथ हम लोग रखते हैं और एक साथ रखते हैं तो उनके एक अपने नाम हो जाते हैं जिसको हम लोग रियल नंबर कहते हैं। तो ये भी याद रखना है कि रियल नंबर मतलब सारे रेशनल नंबर और सारे इरेशनल नंबर, ये दोनों मिल के रियल नंबर कहलाते हैं। तो यहाँ हम अपनी बात समाप्त करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि जो टॉपिक हमारा था वो आप बहुत क्लियर हो गए हैं, हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गए हैं। ये सारे सवाल बनाएंगे। आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप ज़रूर लाइक करेंगे, अपनी फीलिंग्स बताएंगे, कमेंट करेंगे, सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे और बेल आइकन को दबाएंगे जिससे आपको हर नए वीडियो S K Thakur जी का आप तक पहुँचे और आप इंजॉय करें, आप मैथ्स में बहुत अच्छा करें। Thanks, okay, see you again, we will meet again.